बालों को झड़ने से रोकने के लिए एक वायरल हैक आज के इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। हमें सबसे ज़्यादा हेयर फॉल कब होता है? कब हमारे गुच्छों में बाल झड़ते हैं? जब हमारे बाल गीले होते हैं, तब सबसे ज़्यादा कमज़ोर होती हैं हमारे बालों की जड़ें और ऐसे में मैक्सिमम हेयर फॉल हम नोटिस करते हैं। बालों को झड़ने से रोकने के लिए एलोवेरा से बेस्ट और कुछ भी नहीं है। अपने घर पर मैंने भी एलोवेरा का पौधा लगा कर रखा हुआ है। आप भी अपने घर में एलोवेरा का एक प्लांट ज़रूर लगाइए। बहुत ही लो मेंटेनेंस प्लांट है और इसके साथ में ही बहुत सारे फ़ायदे भी हैं। ये हमारे बालों के साथ साथ हमारी स्किन के लिए भी वाकई में बड़ा फ़ायदेमंद होता है। हमारे चेहरे को गोरा करने में मदद करता है, पिगमेंटेशन को भी दूर करता है। तो एलोवेरा की एक लीफ को इस तरीके से मैं टुकड़ों में काटती जा रही हूँ छोटे छोटे टुकड़ों में। और एलोवेरा के जेल के अलावा मैंने एलोवेरा के छिलके का भी इस्तेमाल करा है। कई सारे लोग छिलके को हटाते हैं और जेल का यूज़ करते हैं। बिल्कुल सही बात है, लेकिन इसका जो छिलका होता है ना, एलोवेरा का जो पील होता है, ये भी हमारे बालों के लिए बहुत बेनिफिशियल होता है। ये हमारे बालों की जड़ों को मजबूती देने का काम करता है। तो एक एलोवेरा की लीफ का मैंने यूज़ करा है और दूसरी एलोवेरा की लीफ को मैं फ्रिज में रख दूँगी स्टोर करके। ये खराब नहीं होती है फ्रिज में। तो सारे एलोवेरा के कट करे हुए पीसेस को मैंने ब्लेंडर में डाला है और इसे हमें 15 से 20 सेकंड के लिए ब्लेंड करना है, बिना पानी डाले और स्मूथ सा पेस्ट बनाकर हमें तैयार करना है। एलोवेरा को आज हम एक अलग ही तरीके से अपने बालों पर लगाने वाले हैं। एलोवेरा को हम अपने नॉर्मल यूज़ में आने वाले एक ऐसी चीज़ के साथ मिक्स करेंगे जो कि हेयर फॉल को कंट्रोल कर सकता है। एलोवेरा में अब मैं डालने वाली हूँ एक बड़ा चम्मच भरकर कॉफ़ी पाउडर। कॉफ़ी बालों के लिए सबसे बेस्ट क्लेंजर का काम करता है। स्कैल्प को क्लीन करता है, डैंड्रफ को रिमूव करता है, बालों में बहुत ही अच्छा सा ग्लो भी आता है और बालों में एक डार्क ब्राउन कलर ऐड होता है, जिससे बाल बहुत ही ज़्यादा सुंदर और खूबसूरत दिखाई देते हैं। तो एक बड़ा चम्मच भरकर कॉफ़ी पाउडर डाला है। डैंड्रफ को रिमूव करने के लिए सबसे बेस्ट होती है कॉफ़ी। स्कैल्प के infection, bacterial growth, fungal infection को भी खत्म कर सकती है। तो एलोवेरा और कॉफ़ी को मिक्स करना है और अब हम इसमें डालने वाले हैं अपना हीरो इंग्रेडिएंट, जो कि है हमारा शैम्पू। कोई भी शैम्पू यूज़ कर सकते हैं अपनी पसंद का। मैं हमेशा पाउच वाले शैम्पू का यूज़ करती हूँ ताकि क्वांटिटी का ध्यान रहे कि मैंने कितनी मात्रा में शैम्पू का इस्तेमाल किया है। तो एक पूरा शैम्पू का पाउच में डालने वाली हूँ। मेरे बाल कमर तक आते हैं तो मैंने एक शैम्पू के पाउच का यूज़ करा है। शैम्पू की मात्रा कभी भी ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। बहुत ज़्यादा मात्रा में जो लोग शैम्पू का इस्तेमाल करेंगे ना, उनके बाल बिल्कुल ड्राई हो जाएंगे और डैमेज हो जाएंगे। पूरा एक शैम्पू का पाउच मैंने डाला है। आप अपनी चॉइस के अकॉर्डिंग शैम्पू की मात्रा कम या ज़्यादा कर सकते हैं। शैम्पू डालने के बाद इसे मिक्स करें, बालों को गीला करें और इससे आपको अपने स्कैल्प की मसाज करना है चार से पाँच मिनट के लिए। इस मिक्सचर से अपने बालों की मसाज करें, स्कैल्प की मसाज करें ताकि ब्लड सर्कुलेशन भी इंप्रूव हो। और चार पाँच मिनट मसाज करने के बाद आप अपने बालों को रिंस कर सकते हैं। अच्छी तरीके से दो दो तीन बार अच्छे से रिंस कर लीजिए और आपका स्कैल्प बिल्कुल क्लीन हो जाएगा। डैंड्रफ के ट्रेसेस बिल्कुल रिड्यूस हो जाएंगे। हेयर फॉल कंट्रोल करने में एलोवेरा सबसे ज़्यादा बेस्ट है। कॉफ़ी हमारे बालों को, हमारे स्कैल्प को क्लीन करेगी, डैंड्रफ को रिमूव करने में मदद करेगी। जब भी आप बालों को वॉश करें, कभी भी शैम्पू को डायरेक्टली अप्लाई ना करें। इस तरीके से एलोवेरा और कॉफ़ी के मिक्सचर के साथ इसे अपने बालों पर अप्लाई करें। हेयर फॉल यकीनन ही कंट्रोल में आ जाएगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर करें।